हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूँ राज और आप देख रहे हो tuition. तो आज हम हाजिर है एक नए वीडियो को लेके। आज का जो हमारा चैप्टर है वो है रियल नंबर, यूनिट वन है। क्लास टेन के लिए, seba बोर्ड के लिए है ये। एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे हम लोग। इस साल हमें पता ही है कि बोर्ड्स में बहुत सारे एमसीक्यूज आने वाले हैं, तो बहुत बच्चों ने रिक्वेस्ट किया कि हमें एमसीक्यूज पे वीडियो बनाना चाहिए, तो इसीलिए हम लोग आज ये वीडियो डिस्कस करेंगे। अगर कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, या फिर आप मुझे Instagram पे मैसेज करके पर्सनली पूछ सकते हैं। Instagram पे मैं रेगुलर अपडेट देता रहता हूँ एग्जाम से रिलेटेड, तो आप मुझे Instagram पे फॉलो करना ना भूलिएगा। Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए फटाफट देर ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है आज का, इसमें हमारा पूछा गया क्या, in the following real numbers which one is non terminating repeating decimal expansion. इसमें से non terminating repeating decimal expansion कौन सा है? तो हमें पता ही है कि नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल के लिए क्या होना चाहिए। अगर डिनोमिनेटर्स में फैक्टर्स टू या फिर फाइव ना आया या फिर इनके कॉम्बिनेशन ना आए, यानी कि कौन से फॉर्म में होने चाहिए, two to the power N five to the power M, ये शायद आप लोगों को किताब में मिला होगा। तो अगर ये ना हो, इसका मतलब वो क्या हो जाता है, वो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल होता है। तो हमें यहाँ पे एक ही दिखाई दे रहा है, वो है वन बाई सेवन, क्योंकि वन बाई सेवन को अगर डिवाइड करोगे ना तो पता चलेगा आपको zero point one four two eight five seven, और उसके बाद वो रिपीट होना स्टार्ट हो जाता है। ये रूट थ्री हमें पता ही है कि रूट थ्री इरेशनल है, पाई भी इरेशनल है, और यहाँ पे इसके डिनोमिनेटर्स को फैक्टर्स निकालोगे तो five into five into five आ जाएगा, ठीक है। तो ये नहीं होगा, तो हमारा आंसर क्या है, C one by seven. Next question पे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया, find the correct answer root seven is. तो रूट सेवन क्या है, तो रूट सेवन क्या है, उसमें ऑप्शंस क्या क्या है हमारे पास। पहला हमारा ऑप्शन है इंटीजर, दूसरा हमारा रैशनल नंबर, तीसरा प्राइम नंबर और इरेशनल नंबर। तो रूट सेवन जो है इरेशनल नंबर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या पूछा गया है, पूछा गया है यहाँ पे अगर एलसीएम 91 और 26 का 182 है तो एचसीएफ क्या होगा 91 और 26 का। तो इसका सिंपल सा फॉर्मूला हमें पता है कि first number into second number equals to HCF into LCM होता है। तो हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है, HCF into LCM into first number into क्या, सेकेंड नंबर। तो एचसीएफ तो हमें पता नहीं, तो हमें एचसीएफ का एचसीएफ ही रहने देते हैं, ठीक है। और एलसीएम हमें पता है, एलसीएम कितना है 182, फर्स्ट नंबर कितना हमारा 91 और सेकंड नंबर हमारा 26। तो ये 182 इधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा। अगर इधर डिवाइड करके लिखोगे ना तो ये काटोगे तो आंसर हमारा 13 आने वाला है। तो हमारा आंसर क्या होगा, 13 होगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद next question number third, third question में क्या पूछा गया यहाँ पे, पूछा गया according to Euclid division lemma give two positive integer, sorry given two positive integer A and B, there exist unique integer Q and R such that. तो इसका हमारा आंसर क्या होगा, आंसर नंबर सी होगा।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर पूछा है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या पूछ रहा है कि smallest number by which root twenty seven को अगर मल्टीप्लाई करे तो कि ताकि वो रेशनल नंबर बन जाए। तो स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा मल्टीप्लाई करेंगे? देखो रूट ट्वेंटी सेवन के साथ ना अगर हम लोग रूट थ्री को मल्टीप्लाई कर देते हैं तो twenty seven into root three कितना हो जाएगा? रूट एट्टी वन हो जाएगा। और एट्टी वन का रूट कितना होगा? नाइन, क्योंकि नाइन नाइन जो एट्टी वन होता है, तो वो बन गया ना हमारा रेशनल नंबर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा फाइव। इसमें क्या पूछ रहा है? डेसिमल एक्सपेंशन हमें बताना है। तो डेसिमल एक्सपेंशन फोर्टी थ्री ऊपर है और नीचे टू का पावर फोर और फाइव का पावर थ्री है। डेसिमल एक्सपेंशन बताना है अगर वो टर्मिनेटिंग हो रहा है तो। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले देख लो, फोर्टी थ्री ऊपर है, टू का पावर फोर है यानी कि सिक्सटीन, फाइव का पावर थ्री है यानी कि वन ट्वेंटी फाइव, यानी कि फोर्टी थ्री और सिक्सटीन को वन ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करके अगर डिवाइड करोगे ना तो हमारा जो डेसिमल एक्सपेंशन बनता है वो बनेगा three three five point nine three seven five, यानी कि पॉइंट डेसिमल के बाद चार डिजिट आ रहा है। इसका मतलब हमारा आंसर कितना होगा? फोर, ठीक है, यानी कि बी हमारा ऑप्शन हो गया। उसके बाद which one of the following is rational number, यहाँ से कौन सा रेशनल नंबर है? तो देखो सबसे पहला बात तो यहाँ पे हमें रेशनलाइज करके देखना होगा कि कौन सा रेशनल नंबर है, ठीक है। इसको अगर रेशनलाइज करने जाए, अगर रूट थ्री से मल्टीप्लाई करें तो ऊपर भी रूट थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो हमारा ये क्या बन जाएगा? रूट सिक्स बाई क्या बन जाएगा? थ्री। इसका मतलब ये तो इरेशनल है। अच्छा ये भी इरेशनल है, ये भी इरेशनल है, लेकिन ये जो है अगर इसको हम लोग रेशनलाइज करने जाए तो हम लोग इसको रेशनलाइज कर सकते हैं। रूट थ्री बाई क्या? रूट ट्वेंटी सेवन, तो रूट ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे हम लोग, तो ऊपर भी रूट ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखो रूट थ्री और रूट ट्वेंटी सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट एटी वन हो जाएगा, और यहाँ पे twenty seven root twenty seven root दोनों को मल्टीप्लाई करें तो ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। ऊपर रूट एटी वन है, इसका मतलब इसको हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं नाइन बाई ट्वेंटी सेवन में, तो ये हमारा बन गया क्या? रैशनल नंबर। इसको कैंसिल भी कर सकते हो तो वन बाई थ्री, ठीक है। अच्छा आगे देखते हैं, यानी कि हमारा आंसर कौन सा हो गया? ये three root three by root twenty seven. Next question number six. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या पूछा हमें? फिर से उसी तरीके का क्वेश्चन है। क्वेश्चन में पूछा है हमें डेसिमल एक्सपेंशन बताना है, कितना डेसिमल एक्सपेंशन है। तो इनको डिवाइड करेंगे ना तो हमें फोर डेसिमल एक्सपेंशन मिलेगा, यानी कि पॉइंट का चार डिजिट मिलेगा। ये सब सारे क्वेश्चन ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है, मैं ऐसे ही नहीं पढ़ा रहा हूँ, ऐसे नहीं बता रहा हूँ एक तरीके से। ये बहुत ही सारे क्वेश्चन तुम देखोगे ना तो ईयरली क्वेश्चन है ये सब सारे। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन में देखोगे ना तो फिर से वही पूछ रहा है, which one of the following is non terminating. इसमें से नॉन टर्मिनेटिंग कौन सा है? नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल। तो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल के लिए क्या होना चाहिए? अगर फैक्टर्स, प्राइम फैक्टर्स डिनोमिनेटर्स के टू आए, या फिर अगर फैक्टर्स खाली फाइव आया, या फिर इनके कॉम्बिनेशन का कुछ भी आया, तो फिर वो टर्मिनेटिंग होता है, और अगर ना आया तो फिर वो क्या होता है? नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखोगे एट का फैक्टर्स निकालोगे तो two into two into two आता है, तो ये तो नहीं होगा। उसके बाद अगर एट्टी का निकालोगे तो यहाँ पे टू और फाइव आएगा, इसका निकालोगे तो फाइव आएगा, नहीं आएगा किसका, इसका, जो कि क्वेश्चन नंबर हमारा ऑप्शन में सी में है फोर फिफ्टी फाइव। तो ये हो गया हमारा आंसर। उसके बाद यहाँ पे पूछा है which of the following is an irrational number, इसमें से इरेशनल नंबर कौन सा है। तो इरेशनल नंबर है यहाँ पे देखो, ये हमारा पाई जो है ना हमारा इरेशनल नंबर है, ठीक है। अच्छा चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद क्या पूछा जा रहा है, H C F, H C F of one thirty five and twenty five, two twenty five. तो टू ट्वेंटी यहाँ पे हम लोग यूक्लिड डिवीजन भी लगा सकते हैं या फिर आप नॉर्मल एच सी एफ भी कर सकते हो, ठीक है। अगर यूक्लिड डिवीजन लेमा अगर हम लोग लगाए तो यहाँ पे हम लोग को करना कैसे पड़ेगा, देखो बड़े नंबर को अंदर में डाल दो, two two five, one thirty five से यहाँ पे डिविजिबल करेंगे तो one thirty five one times, इसको सब्सट्रैक्ट करेंगे तो यह आएगा हमारा नाइन्टी। अब देखो ये वन थर्टी फाइव अंदर चला जाएगा, फिर नाइन्टी वन टाइम्स में, फिर ये कितना होगा फोर्टी फाइव, फिर ये नाइन्टी, अब ये नाइन्टी टू टाइम्स में चला जाएगा, यानी कि परफेक्टली डिविजिबल जब खत्म हो गया तो ये समझ लो ये हमारा आंसर है फोर्टी फाइव। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो गया क्या, फोर्टी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा टेन। यहाँ पे क्या पूछा गया कि bell ring at every eighteen second and another bell rings at every sixty second. अब हमें यह बताना है कि if two bell rings simultaneously at an instant then the bell will ring simultaneously again after. तो दोनों बेल कितने देर बाद वो रिंग करेंगे एक साथ, तो ये हमें निकालना है। तो यहाँ पे हमें एलसीएम लेना पड़ेगा। एलसीएम किसका किसका लेना है, एटीन और सिक्सटी का। एटीन और सिक्सटी का अगर एलसीएम लेंगे तो दोनों टू से डिविजिबल है, यानी कि नाइन और ये हो गया हमारा थर्टी। थ्री से डिवाइड करेंगे हम लोग तो ये हो गया हमारा थ्री और ये हो गया हमारा टेन। That means two three जा सिक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा हमारा थ्री टेन जा थर्टी, यानी कि सिक्स इंटू थर्टी क्या हो जाएगा वन एटी, यानी कि हमारा आंसर क्या हो गया one eighty second. One eighty second लिखो, अगर ऑप्शन में अगर वन एटी सेकेंड है तो ठीक है, हाँ ये है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो आगे ये सम्स ऑलरेडी हमने कर लिया है, इसे भी हमने किया है, ये दोबारा आ गया है क्योंकि ये सब सारे क्वेश्चंस ना एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं, ये ईयरली क्वेश्चंस भी है। आप ये कर लोगे तो मुझे नहीं लगता कि इससे बाहर कोई एमसीक्यूज आने वाला है, ठीक है। और भी कई सारे एमसीक्यूज मैंने यहाँ पे डाल रखे हैं, उसके हिसाब से आप देख देख लो। जैसे कि ये वाला हो गया हमारा एमसीक्यू, यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। जैसे यहाँ पूछा गया था product of three consecutive positive integer is divisible by, ठीक है, which of the following is not irrational, कौन सा इरेशनल नहीं है। तो यहाँ पे हमारा नंबर सी इरेशनल नहीं है क्योंकि ब्रैकेट खोलोगे तो सारा क्या क्या फॉर्मूला में कट जाएगा। उसका नाइनटीन नंबर, यहाँ पे क्या पूछा गया है, the product of irrational number and irrational number क्या होगा, प्रोडक्ट करोगे अगर रेशनल नंबर को इरेशनल नंबर को तो क्या होगा, तो आंसर हमारा यहाँ पे है, ठीक है। उसका आंसर क्या होगा, इरेशनल होगा। The sum of the rational number and irrational number, rational और इरेशनल को प्लस करोगे तो क्या आएगा, इरेशनल ही आएगा। The product of two different इरेशनल नंबर। अगर दो अलग अलग इरेशनल नंबर को हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, उसका भी हमारा आंसर क्या आएगा, इरेशनल नंबर ही आएगा। तो ये सब सारे क्वेश्चंस देखो ऑलरेडी सॉल्व्ड है यहाँ पे। तो आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। और कुछ कुछ मैं यहाँ पे नीचे डाल दे रहा हूँ, आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लेना, या तो मैं हो सकता है तो मैं कोशिश करूँगा इसका लिंक जो है ना आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँ, ठीक है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हम जल्दी हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।